दोस्तों आज हमारे पास एक आई टेल का हैंड साट आया है और इसको हमने डाइगनोस किया और डाइगनोस करने के बाद हमको इसमें जो फॉल्ट मिला है इम्मसी के नीचे जो के पांच जो है पिन डैमेज हो चुके थे जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं बोर्ड के अं को है नौलेज चाहिए कि फॉल्ट को फाइंड आट कैसे करें दूसरी चीज आपको ज़रूत परती है यहां पर हैंड स्किल की तो यह दोनों चीज अगर आपको सीखनी है फॉल्ट फाइंडिंग और हैंड स्किल का काम तो आप जोईन कर सकते हैं फोन फिक्स हैदराबाद 27 फैप से हमारा नेक्स्ट बैच है फ्यू सीटें लेफ्ट है अगर आप चाहे तो आ सकते हैं तो यहां पर फ्रेंड्स आपको एक न्यू ब्लेड लेनी है 11 नंबर की और जो हमारे पिन डैमेज हुए थे वहां पर आपको स्क्रैच लगाना है देखिए मैं जैसे स्क्रैच propagate यहां पे कर रहा हूं ताकि हमको आपको अपनी से लग जाए तो catching करके मैं आपको आपको एक बार दिखाओंगा उसके बाद हम जंप्र लगाएं गे और आपको दिखाएंगे और यह भी गुलु लगा करके उसको फिर हम एप के बाल बना करके और फिर देखेंगे कि हमारा problems solved होता है क念 होता है तो यह जो होता है फ्रेंďस Yo मार्किट में जो है काफी سारे ऐसे आदेव धूरे technician भाई होते हैं जिन Argentina नहीं होती है तो वह आड़ानी की को फैट कर में निकालनी की को सक अब, चब्सक्री में उसके पिंट को scratch कर लेते हैं दोस्तों हमारा जो ये काम होता है patience का काम में ठोड़ा सा सबर रखना है धेरिये रखना है थोड़ा सा धीरज रखना है तब जागर के आपका काम होगा अगर आप जलबाजी करेंगे या घाई करेंगे तो आपका काम इस तरीकर से नहीं होगा तो दोस्तों कैसे करना होता है dad mobile को easy tricks क्लास में देते हैं DC की switching की इत्राइब आपको बताते हैं multimeter को कैसे यूज करना है कैसे fault को find out करना । यह आपको बताते हैं Eye scanning क्या होती है यह आपको हम सिखाते हैं कि एक PCB को को देखने का नजरिया आपका चेंज कर देते हैं दोस्तों हमारे यहां पर बीज दिन की ट्रेनिंग में बेसिक टू एडवांस लेवल पर हम काम सिखाते हैं हाडवेर सौफवेर इमेंसी एंड यूफस प्रोग्राइमिंग चारो चीज आपको यहां पर सीखने मिलेगी धर मैं आपको तोड़ा सा जूम करें बताता हूँ ओं ए देख सकते हैं इस कर देख लिए हैं अब हम पांच बाल यहां से डामेज है अल हम इसमें जंपर करते हैं और जंपर करके आपको दिखाते हैं दौस वीडियो जो है काफी टाइम लगता है एक से दो गंटा इसमें जाता है लेकिन आपको बताने के लिए हम 5-7 मिट के अंदर इस वीडियो को कंप्रेश करते थे ताकि आपका टाइम जो है बहुत इंपोर्टन है हमें पता है आप अपना टाइम निकाल करके वीडियो देखते हैं सलुशन यहां पर आपको मिलते हैं तब जा करके आपको आप इठारे डाले हैं बड़ हम चाहते हैं कि शॉट वीडियो समस्ट्ट को दे शॉट टाइम में आपको सलुशन मिले तो यहां पर आप देख सकते हैं जंपर लगा लेंगे फटाफट सारे जंपर लगा लेंगे पांच जंपर लगाएंगे और इसको नीचे बॉल बनाने होते हैं आपको नीचे जिले भी बनानी होती है तो जंपर लगाने के बाद आपको जिले भी बनानी होई इसमें तो रहा सा टाइम लगता है बहुत ही बारीक जंपर लगाने होते हैं व आप देख सकते हैं MMC हमने fix कर ली है और यह handset आप देख सकते हैं हमारा पूरी तरीखे से on हो रहा है तो चलिए पूरा on होता है के नहीं होता है देखते हैं लास्ट तक DC की switching के साब से यह on हो रहा है और पूरी तरीखे से on हो जाएगा अभी तो यह आई टेल का कोई handset है पता नहीं कौन सा model है बट हमने इसको diagnose किया और fault हमको मिला पांच jumper लगाने पढ़े बोड के अंदर IC में भी हमने चेक किया था हाला कि IC में भी पांड बहुत सारे pin damage हो चुके थे बट वो सारे NC pin थे तो यहां पर आप देख सकते हैं यह handset on हो रहा है तो दोस्तों एक circuit की knowledge hand skill का काम एक अपना life का काम करने का experience होता है अगर आपको कम समय में यह सारी चीज़ चाहिए 20 दिन दीजिए phone fix हैदराबाद की team को हमारा सालों का experience आप लेकर जाए हजारों बच्चे यहां पर आकर के हैदराबाद आकर के काम सीकर जाकर इंडिया के level पर काम कर रहे हैं कई सारे बचे हमारे institute जाकर के institute चला रहे हैं वह teacher बन चुके हैं बहुत सारे instrument अपने market बहुत अच्छे level पर काम करते हैं हम यह नहीं कहते हैं कि आपको perfect बनाएंगे लेकिन हम यह जरूर कहते हैं कि आपको professional technician जरूर बनाएंगे कि आप जो भी काम लेंगे अगर आपके पास नहीं बना तो वह कहीं पर भी नहीं बन पाएगा क्योंकि इस लेवल तक आप चेक कर लेंगे इस लेवल तक आप काम कर सकते हैं ब्लैक पेस्टे डूल लेकर यूए फस पर तो चलिए दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें शेयर करें थैंक्यू वेरी मच